Hlw friends, आज हम बात करेंगे English पे बहुत ज़्यादा ही most important article के बारे में। Article on Chandrayaan 3। Chandrayaan 3 पर आज हम लोग आर्टिकल लिखने वाले हैं। और बात करें यार board exam के लिए तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण आर्टिकल है इस बार के लिए। 10 नंबर के एग्जाम में पूछा जाता है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज आपको बताएंगे कैसे आप अपने शब्दों में बना बना के English पे आर्टिकल लिख सकते हो और एग्जाम में पूरे पूरे 10 नंबर आप पा सकते हो। ठीक है, तो यार प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखना, ठीक है, क्योंकि इस बार के लिए Chandrayaan 3 पर nibandh भी हिंदी में इंपॉर्टेंट है और आर्टिकल English पे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगर हिंदी पे nibandh देखना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगी, उस पर जाके Chandrayaan 3 पर nibandh हिंदी पे लिख सकते हो। इस वीडियो पे हम बात करेंगे Chandrayaan 3 पर आर्टिकल। तो चलो लिखते हैं आर्टिकल कैसे लिखेंगे। सिंपल हमें लिखना है Article on Chandrayaan 3। देखो पेपर में आपको केवल कितने शब्दों में लिखना होता है, 100 या 150, ठीक है, 100 से 150 शब्दों में लिखना होता है आर्टिकल को। ठीक है, एकदम मस्त तरीके से लिखेंगे। तो देखो Chandrayaan 3 के बारे में आप लोग ज़्यादातर तो बातें जानते हो। Chandrayaan 3 क्या है? Chandrayaan 3 जो है वो भारत का तीसरा ऐसा मिशन है जिसे आपको मतलब अंतरिक्ष में मून के लिए भेजा गया है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे आपको वही लिखना है, Chandrayaan 3 is the India's third moon mission operated by the ISRO. हमने पहली लाइन पे लिखा है Chandrayaan 3। ये जो Chandrayaan 3 है is the India's third moon mission operated by the ISRO, मतलब Chandrayaan 3 भारत का तीसरा ऐसा मून मिशन है जिसे ऑपरेटेड किया है इसरो ने। इसरो क्या है? इसरो हमारे भारत की वैज्ञानिक एजेंसी का नाम है। ठीक है, इसरो हमारे भारत की वैज्ञानिक एजेंसी जो है उसका नाम है इसरो। तो इसरो ने किसको ऑपरेटेड किया है? Chandrayaan 3 को। तो Chandrayaan 3 the India's third moon mission operated by the ISRO, अर्थात Chandrayaan 3 भारत का तीसरा मून मिशन है जिसे इसरो ने ऑपरेट किया हुआ है। ठीक है, ये पहली लाइन तो आप आसानी से लिख लोगे। आप देखो आगे क्या लिखना है, the Indian Space Research Organisation. देखो ये इसरो का फुल फॉर्म ही हमने यहाँ लिखा है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, the Indian Space Research Organisation has successfully launched the Chandrayaan 3 mission at 2:35 PM on 14 July 2023 from Satish Dhawan Space Centre in Sriharikota, Andhra Pradesh. क्या कहा गया, मतलब अब आपको सबसे पहले तो ये लिखा कि Chandrayaan 3 the India third moon mission operated by the ISRO, मतलब इसरो ने इसे ऑपरेट किया है। फिर क्या लिखना है, इसके बारे में लिखना है कब इसे लॉन्च किया गया और कैसे लॉन्च किया गया, कितने समय लॉन्च किया गया। तो वही लिखा the Indian Space Research Organisation has successfully launched, मतलब जो इसरो हमारे वैज्ञानिक एजेंसी उसने इसे सक्सेसफुली लॉन्च किया Chandrayaan 3 को मिशन एट 2:35 पीएम, मतलब शाम को 2:35 बजे 14 जुलाई 2023, 14 जुलाई 2023 को आपका वही दो बज के पैंतीस मिनट पर इसे लॉन्च किया गया। कहाँ से लॉन्च किया गया? Satish Dhawan Space Centre in Sriharikota, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में स्थित जो श्रीहरिकोटा में आपका सतीश धवन स्पेस सेंटर बना हुआ है उसी से Chandrayaan 3 को 14 जुलाई 2023 को दो बज के पैंतीस मिनट पर लॉन्च किया गया था। सिंपल सी बात, देखो क्या लिखा गया है, the Indian Space Research Organisation has successfully launched the Chandrayaan 3 mission at 2:35 PM on 14 July 2023।
From Satish Dhawan space centre in Sriharikota Andhra Pradesh. मतलब श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित जो सतीश धवन स्पेस सेंटर है उससे Chandrayaan 3 को 14 जुलाई 2023 को दो बज के पैंतीस मिनट पर लॉन्च किया गया था। किसने लॉन्च किया था? ISRO, Indian space research organisation, जो हमारे देश की वैज्ञानिक एजेंसी है। आप देखो आगे आपको क्या लिखना है, इसके बाद इतना हो गया। अब यहाँ पर से आपको लिखना है Chandrayaan 3 lander name Vikram and rover name Pragyan. देखो Chandrayaan 3 में दो थे, पहला था लैंडर जिसका नाम इसरो ने क्या रखा था, लैंडर, ठीक है, सॉरी Chandrayaan 3 पे जो लैंडर था उसका नाम रखा गया था विक्रम, ठीक है। Chandrayaan 3 का जो लैंडर था उसका नाम था विक्रम और रोवर का नाम था प्रज्ञान। तो वही हमने लिखा Chandrayaan 3 lander name Vikram and rover name Pragyan, ठीक है। लैंडर का नेम क्या था, विक्रम, और रोवर का नेम क्या था, प्रज्ञान। फिर इसके बाद क्या लिखना है, Chandrayaan 3 lander Vikram successfully landed on the south pole of the moon. मतलब जो Chandrayaan 3 का लैंडर था विक्रम, उसका नाम था ना, तो Chandrayaan 3 lander Vikram successfully land, कहाँ उसने सक्सेसफुली लैंड किया, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर। तो वही हमने लिखा on the south pole of the moon, अर्थात चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सक्सेसफुली लैंड किया किसने, Chandrayaan 3 के लैंडर विक्रम ने, ठीक है। तो ये चीज सिंपल लिख देना है, Chandrayaan 3 lander Vikram successfully landed on the south pole of the moon. फिर क्या लिखना है, this mission cost is estimated 615 crore rupees. मतलब इस मिशन में कितने रुपए लगे हैं, कुल 615 करोड़ रुपए लगे हैं इस पूरे मिशन को पूरा करने में, Chandrayaan 3 के मिशन को पूरा करने में 615 करोड़ रुपए का खर्चा आया। तो वही लिखा गया this mission cost is 615 crore rupees. फिर क्या लिखना है, India is the first country who successfully land on the south pole of the moon. मतलब पूरे विश्व की भारत ऐसी पहला राष्ट्र या देश है जिसने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर कदम रखा है, ठीक है। तो वही लिखा है India is the first country, अर्थात इंडिया जो है एक ऐसी पहला देश है जिसने सक्सेसफुली लैंड किया है south pole of the moon, अर्थात चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर इंडिया एक ऐसी कंट्री है पूरे विश्व में जिसने क्या किया है, अपने किसी यान को वहां पे भेजा है, ठीक है। साउथ पोल पे अभी कोई भी यान नहीं उतर पाया, मतलब चंद्रयान जितने भी यान जाते थे वो चंद्रमा पर तो उतरते थे, लेकिन साउथ पोल जो दक्षिण भाग है उस पर किसी ने नहीं उतारा। तो भारत ऐसी पहला राष्ट्र बना है जिसने सक्सेसफुली लैंड किया south pole of the moon, मतलब मून की साउथ पोल पर भारत ऐसा पहला राष्ट्र है जिसने वहां पे मतलब अपना यान कोई भेजा है। फिर क्या लिखना है, India has made new history in space science. मतलब ये जो इंडिया हमारा भारत है इसने एक क्या बनाया, एक बहुत बड़ा इतिहास बनाया स्पेस साइंस, मतलब अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में भारत ने क्या किया, बहुत बड़ा इतिहास बनाया। फिर क्या लिखा गया, the main purpose of Chandrayaan 3 is to confirm the presence of water ice on the moon. मतलब Chandrayaan 3 का मेन पर्पज क्या था, मेन पर्पज इसका था कि Chandrayaan 3 is to confirm, क्या कंफर्म करना था, presence of the water ice on the moon, कि मतलब उसमें प्रेजेंस अर्थात उपस्थित है वाटर आइस।
आपका मतलब कि वहाँ पे पानी उपस्थित है कि नहीं, क्योंकि देखो आपको पता है मतलब हमारे देश के वैज्ञानिकों का या पूरी दुनिया के वैज्ञानिक यही सोच रहे हैं कि कैसे जीवन चंद्रमा पर किया जाए, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी पानी और ऑक्सीजन है। तो उसी की खोज के लिए ही Chandrayaan 3 को भेजा गया था कि Chandrayaan 3 का मेन पर्पज यही था कि क्या उसके दक्षिणी ध्रुव पर पानी है, बर्फ के रूप में ही हो या किसी भी रूप में क्या पानी है, तो वही चीज़ इसका मेन पर्पज था। The main purpose of Chandrayaan 3 is to confirm the presence of water ice on the moon, अर्थात मून की सतह पर क्या वाटर आइस उपस्थित है, उसी की खोज करने का मेन पर्पज था Chandrayaan 3 का। फिर क्या लिखा गया, all countrymen are proud of the success of his country, मतलब जितने भी हमारे कंट्रीमैन अर्थात जो देश के नागरिक हैं, क्या कहा गया, all countrymen are proud of the success of his country, मतलब जो देश के नागरिक हैं वो भारत या अपने राष्ट्र की सक्सेस से प्राउड फील करते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिख दिया गया। तो इस तरह से भैया आप पूरा लिख सकते हो, स्क्रीनशॉट भी लेना चाहो तो ले लो, एकदम मस्त तरीके से लिख सकते हो, आपको पूरे 10 नंबर मिलेंगे, ठीक है। 100 से 150 वर्ड में लिखना होता है और अपनी भाषा बना बना लिख सकते हो कि Chandrayaan 3 क्या है, Chandrayaan 3 को किसने लॉन्च किया, तो वही लिखा गया था Chandrayaan 3 is India third moon mission operated by the ISRO, the Indian Space Research Organisation जिसे इसरो कहते हैं, ठीक है, has successfully launched the Chandrayaan 3 mission at 2:35 P M on 14 July 2023 from Satish Dhawan Space Centre in Sriharikota, Andhra Pradesh. फिर लिखा गया Chandrayaan 3 lander name Vikram and rover name Pragyan. Chandrayaan 3 lander Vikram successfully landed on the south pole of the moon. फिर this mission cost is estimated 615 crore rupees. India is the first country who successfully land on the south pole of the moon. फिर लिखा गया India has made new history in space science. फिर द मेन पर्पज ऑफ, मतलब इसका पर्पज क्या था, तो main purpose of Chandrayaan 3 is to confirm the presence of water ice on the moon, ठीक है। फिर लिख देना है कि हम मतलब जो देश के नागरिक हैं उनको मतलब क्या प्राउड फील हुआ जो इस जो कंट्री ने हमारी सक्सेस हासिल की, तो वही है all countrymen are proud of this success of his country, ठीक है। तो ये है Chandrayaan 3 पर आर्टिकल, मस्त तरीके से लिख सकते हो, जरूरी नहीं इतना ही लिख देना, अपनी भाषा में और भी बना के लिख सकते हो, क्योंकि आपको Chandrayaan 3 के बारे में सब कुछ ज़्यादातर पता ही है, ठीक है, क्योंकि अभी ये मिशन हुआ है, ठीक है। तो एकदम मस्त तरीके से लिख सकते हो। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पे ना हो तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर हिंदी पे nibandh देखना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगी Chandrayaan 3 पर nibandh Hindi में, तो वो वीडियो भी जरूर देख लेना। Okay, thanks for watching this video.